हाई आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ आईलाइनर कैसे करते हूँ मैंने पहले भी ये वीडियो बनाया है लेकिन आज मैं जो आपको आईलाइनर अपलाइ करके दिखाऊंगी इसका कलर अलग है और इसका लुक बहुत ही अच्छा है इसका कलर बहुत ही प्यारा है खास करके आप जब स्काय कलर के कपड़े पहन कर पार्टी में जा रहे हैं तो ये आईलाइनर आप अपलाइ करेंगे तो आप सबसे अलग दिखोगे और डिफरेंट लगेगा ये कलर और आपका लुक उबर कराएगा आपका मेकप उबर कराएगा जस्ट लाइक पार्टी म मैंने पिंक कलर का आईसेड अपलाइ किया है इसके बाद ये मैं मिस कलेर की आईलाइनर ले रही हूँ परल आईलाइनर इसका कलर बहुत ही प्यारा है ये मुझे बहुत ही पसंद है आईलाइनर और अब मैं इससे अपलाइ करूँगी मेरी आईस पर इनर कॉर्णर से स्टा आप से एकी बार में नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके ड्रो करदीजिए लेकिन एक बार में अगर ड्रो होजाय तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है गेप नहीं रहेगा और अब जहां पर भी गैप है उसे आप फिल कर दीजिए दूसरी बार ड्रो करके पता नहीं आपको यह अच्छे से दीख रहा है या नहीं यह बहुत ही पतली लाइन में ड्रो करी है तो आप चाहो तो इससे बड़ी आई-लाइनर कर सकते हो या जितनी लंबी चाहो आप रख सकते हो और यहाँ पर मैं थोड़ी ठीक करूंगी आई-लाइनर ताकि आपको अच्छे से दीख जाए और मेरा सजेशन है कि आप इसे ज्यादा मोटी ना करें खास करके हुडेड आईज वाले क्योंकि ज्यादा मोटी आप लगाएंगे तो ऐसा लगेगा कि आई-सेडो अपलाई किया हुआ है तो थोड़ी पतली ही रखें यह सिर्फ और सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैं ज्यादा बड़ी रख रही हूँ इस साइज में भी मैं थोड़ी मोटी कर रही हूँ ताकि लेवल दोनों सही हो जाए इसके बाद यह मैं मस्करा लूँगी यह स्वीज ब्यूटी का है तो इससे लुक और भी अच्छा आएगा इनर कॉर्णर से लेकर आउटर कॉर्णर तक अच्छे से कल करें यह लूँग लास्टिंग वाटरप्रूफ मस्करा है और इसे हमारे आईलेसिस बहुत ही अच्छे से कल होते हैं जैसे की हमने फिक आईलेसिस लगाए हूँ और अब आप लुक देख सकते हैं दोनों आईज का आप आईज क्लोज करके देख लीजिए कि सही है कि नहीं दोनों तरफ की देख सकते हैं कितना अच्छा लुक है तो आपने देखा कितनी इसी तरीके से मैंने आईलाइनर अपलाई कर दी और लुक भी बहुत अच्छा ल comment box में लिखकर बताए कि आपको यह कैसी लगी and don't forget like subscribe and share thanks for watching see you in my next video